नस्कार मैं हूँ आपके साथ जोती सांगवानूर आप देख रहे हैं बड़ी बात हर्याडा में दवा घोटाले की आरोपों का मामला अब तूल पगड़ता जा रहा है पहले इनेलो सांसर दूशन चुटाला की और से आरोप लगाये थे और अब आरोप लगाये जाने के बा तो पहले ही रिपोर्ट देख लीजी और जाने की मामले की शिरुआत कैसे और कहां से हुई और फिल्हाल मामला कहां पे पहुँचा स्वास्तिय मंतराली का दुशन चुटाला की आरोपों के बाद एक तरफ जाश तो शुरू हुए सरकार और मंतरी जी की और से इनेलो संसत दुशन चुटाला को धांदली को उजागर करने के लिए शुकरिया कहा गया और मामले की ज्राच का दावा किया गया और ज्राच शुरू भी कर दी गई लेकिन जाच के शुरू होने के साथ बयानबाजी भी शुरू हो गई इनलो के साथ साथ कॉंग्रिस ने भी ये कहा कि सरकार के भरस्टाचार पर जीरू टोर्डेंस के दावों में दम नजर नहीं आता आरोप लगे तो आरोप लगने के बाद स्वास्थे मंतरी अनिल विड्ज सामने आए प्रेस कॉंफरेंस की और सारे आरोपो पर एके करके जवाब भी दिया मंतरी जुने कहा कि जितना बड़ा अकड़ा बताया गया है इतनी बड़ी तो खरीधी नहीं हुई है और ना ही कोई घोटाला हुआ है एलैलो अती उत्साह में आदोप लगा रही है विजने इस मामले पर सफाई भी दे थी और ये भी कहा था कि आर्ट्याइन लगाने वाले मुझे जानकारी मोहिया करा दे मामला तो पता करने पर ही उसकी जानकारी मिलेगी मंदर जू के जवाबों के बाद भी इनलू सांसर दुर्शन चोटाला की आरोप बने रहे उनका साफ ये कहना रहा कि मामले की सिल्भाई जाच करवाई जाए तब ही मामला साफ हो सकेगा चोटाला ने हरियाणा के पांच जिलो में दवाईयों जाच उपकरन की खरीद में सो करोड उपे से ज़्यादा का घोटाला उजागर करने का दावात होगा साथ ही ये भी कहा कि अगर 22 जिलों की जाच हो तो ये घोटाला 300 करोड का घोटाला निकलेगा मेरा यह अनुमान है जो डाटा हमारे पास है अलग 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 डिस्टिक्स का यह सवा सो करोड से उपर का मामला है जिसके अंदर पूरे तथ्थे हमारे पास अभी पांच जिलों के मगर मेरा यह अनुमान है अगर 22 जिलों का प्रॉपर ऑडिट करवाया जाए तो यह पूर करवाई सी एजी से और साथ की साथ जो तथे मैंने आज आपके सामने रखें इन तथ्यों के अगर मुख्यमंत्री चाहते हैं तो मैं कॉपी उनको दूंगा इसकी सी बिया जांच कराए चन्डिगर सी कुमार रमेश के साथ 34 सांग्वान की रिपोर्ट खबरे अभी तक तो हर्याना के स्वास्ते मंत्री अनिल्विज के ये कहे जाने के बाद कि दुशन चुटाला को नशा मुक्ति केंदर चले जाना चाहिए नोटीस विजजानी का फैसला लिया जाता है लेकिन इस नोटीस का जवाब भी मंत्री जी नोटीस के मूद भी देने में नजराये हैं कि नोटीस का जवाब नोटीस से दिया जाएगा विभाग को डिफेम किया जा रहा है जिसके लिए नोटीस वो भेज़े किया उनको नशामुक्ती केंदर में जाने की जरूरत है। प्रतिशत जो है वो जो वेजिज में जाता है, तनखाओं में पैसा उसका जाता है। और अनच्यम ऐस सच अपने स्थर पर कोई परचेज नहीं करते हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि दुश्यंथ चुटाला जिस छेतर से आते हैं, वहाँ पर नशे का काफी परभाव है। अनिलविच के इस बयान के बाद दुश्यंथ चुटाला ने ट्वीट कर जवाब दिया। और लिखा कि ना तो हम बंदर की तरह टंकी पे चड़ते, ना सडक छाप की तरह महिला अफसर से लड़ते, रही बाद नशे की, हाँ नशा मुझे है, संसद में दाहरने का, घोटाले उजागर करने का, नशा मुझे है, बेरोज़गारी मिटाने का, गरीब को न्याय दिला लड़ने का, हकों की लड़ाई लड़ने का, सची बात परणने का, तो विच कहां पीछे रहने वाले थे, उन्होंने भी ट्वीट का जवाब ट्वीट से दिया, और लिखा, आपने लिखा आपको घोटाले उठाने का नशा है, परन्तु आपने अपने परिवार के घोटा हमें, नशा मुक्ति केंदर वाली बात पर दुश्यांतर चोटाला ने लीगल एक्शन लेने की बात कही, उनकी और से दिखवीजे चोटाला क्या बोले हैं, वो सुन लीजीए वो उसकी इमेज पर एक दाग पैदा करता है, उसकी इमेज को कलंकित करता है, तो यह हमारा डेमोक्रेटिक कॉंस्टिटूशनल राइट है, कि हम अनिल्विज चाए वो मंतरी हो ना हो या प्रदान मंतरी भी क्यो ना हो, हम उनके खिलाफ अदालत में जाकरके इस पे निया आए मांगें, उनको माफी मांगनी पड़ेगी, आज मांग लेंगे तो ज्यादा अच्छा है, नहीं मांगेंगें तो कल को जो हाल किज्रीवाल का हुआ वो ही हो, बात नोटिस की थी, जवाब में भी माफी नहीं नोटिस मिलेगा, ये अनिल्विज की और से साफ कर दिया कहा गया कि विभाग को डिफेम करने के लिए विभाग दुशंत चुटाला को नोटिस भेजेगा, नोटिस तो हम उसको भीज रहे हैं और हमने अपने वकील को कह दिया है कि जो उसने जुटे रोक लगाए हैं कि तीन सो करोड रुपे का घुटाला हुआ है, जबकि हमारी जो टोटल परचेज है, लोकल परचेज है, टोटल, वो चालिस करोड की है, चालिस करोड में तीन सो करोड का घुटाला कैसे हो सकता है, तो उसके लिए हम उसको नोटिस दे रहे हैं जाहिर है मामला गंभीर है, अगर खरीब के नाम पर करोणों का घुटाला हुआ तो गहनता से जाच हो, ये भी ज़रूरी हो जाता है, लेकिन फिलहाल मामला व्यक्तिकत टिपड़ियों के साथ साथ, इस बात पर घुंता नज़रा रहा है कि ये घुटाला हुआ भी, तो ब चस्प होगा कि लीगल नोटीस का ये सियासी चक्र कब और कहां तक घुंता है। अगर हुई है तो इतनी बड़ी नहीं हुई, घुटाला अगर हुआ भी है तो इतना बड़ा नहीं हुआ, उसके बाद इस तरह की बयान दिये जाती है, बात लीगल नोटीस तक पहुच जाती है, अब मामली में क्या हो सकता है, कितनी राजनिती है, और आरोपों में कितना ग़ोना द का दमख है, साती मामली में आगे क्या कुछ होगा, उसको लेकर चर्चा करेंगे में आगे, पैनल के साथ, हैं साथी राजनीतिक विश्लेशक हमारे साथ अनिल आरिय जी है और डॉक्टर शाम सखा शाम है हमारे साथ बहुत सवागत है आप सभी का इस चर्चा में शुरुवात करेंगे वान साब आप से जब आरोप लगाए गए हैं कि करीब 300 करोड का घोटा लाखू आप तो पूरी क्या है कि पहले तो सारी चीज समझे आप क्या है कि श्पॉट लाइट के नीचे रहने के लिए कारिक तरीकी का परियास हो रहा है अब यह जहां तक इसका सवाल है यह आर्टी आई का रिप्लाई जो उनको मिला है दुश्यन जी को अपे 300 क्रोड के आंकडे पे श्वैम पह सकता है तो यह अपने आनुमान जोर रहे हैं अपने हिसाब से लिए और जहां तक सवाल है मने दुश्यन जी का तो दुश्यन जी तो निरनाट तेंगे पड़े मंत्री थे तब उनकी पढ़ाई कहां हुई आप देखे ना उस चीज को और जिप सुकत उनके स्वेम के दादा जी मुख्य मंत्री ते हराना कि उसके बात करूंगा मैं इसके बात बैराल जिस समय जिस विशे पर हम है उस पर बात करते हैं अब पड़ा लिखा विक्ति जो लं बात करें यहां कि आप इस बात बात करी नहीं है अगर अनिल्विज जी ने उनके संदर्फ में कुछ ब्रक्ता उनके पास ऐसी कुछ नकारी हो तो उसका उत्तर व्सौह विव्यक्तिका टिपनियों ने करी है तो इसका शरकार से पार्टी से कुलेने दिनानी है अगर विक्तिकर टिपनी के ऊपर उनसे पूछा जाए तो अनिलविज जी उसका उतर देंगे आपने नोटिस दिया आपके पास जवाब आजाएगा तो इसके ऊपर टीवी चर्चा के अंदर मैं क्या कहा दूं कि यह सही है क्या गलत है उन् दूं कि आर्थ है कैसी का किसा आदार पर का उसका उतर मिल देगा इनको उसमें क्या समस्य आए रोल साब यह व्यक्तिकर बाते ही जो उनके और से कखी गई कि नशामुक्ति के इसे लाके से सांसाद आते हैं इसमें हालांकि हर्यान अभीजेपी साथ नहीं है मंत्री जी के लेकि साथ होना ना होना तो माइने नहीं रखता बेहुदी और गटिया टिपनी जो की है मंत्री जी ने वह केवल और केवल जो के दो कारणों से किये पहला यह कि परमुक्त मामले को डेविएट करके अपने लोगों को बचा ले क्योंकि हमने वहाँ पर जो है फार्मेसी से नियूपती दिये तो अपने लोगों को बचाने के लिए जैसे उनको बचाने के लिए इस मामले के डेविएट करके सो रुपे तिन सो क्रोड की चोरी के ओपर ले करके आगे मैं इल विज्जी को भी बता दू फोरजरी अगर एक पेज की है तो भी दस साल की सजा है अग है प्रमुख बात के ओपर उत्तर देने के कि यह गोटाला हुआ या नहीं हुआ हुआ तो कौन दोशी थे अगर दोशी थे ना भी हो तो एफाइयर क्यों ने रजिस्टर होई मेरे कोई इस बात से बड़ी हैरानी होती है कि जब हमने आर्टिय के माध्यम से इनको सबूत य तिशा बर्मुथ करने शोकी होटार के इनको क्रृटिसाइज करने चाहिए टिकत क्या है अब்सक建 새ilight ano सब्सक्राया को मारे करके एंग कष वे ना फृतालो बोसी इस बात का है औरो सब्सक्त अरी रहोत्यवा क्रेशे को मिए बताओं ध protagon आपने इस प्रफ रिफ में लगाया अपने लगाया उस फर्जी व्यक्ति के बैटे ने गोटाला किया अचा उस वर्जी व्यक्ति ने इसके अंदर लिखा हुआ स्वर उचा करके जूट को सच सब्सक्राइब करके जूट को सच सब्सक्राइब करके मेरी बात सुनिया जहां तक आपने यह आरूप लगाए आप क्या दुश्यन चुटाल से कहेंगे कि साड़े तीन सो क्रोड का यह फर्जर व्याड़ा नहीं है इसके लिए आप माफी मांगे क्यों कहूं आपके आपके सब्सक्राइब करें आपके पास कोई तत्थे हैं आप होते को ने इंदी जी आरूप लगाने वाले पहली सब अब बाजपा की जोएंट सरकार के बारे में बूले इतने अती तेजित नहों यह बात सुनिये ध्यान से आपके समय में जो आप लोगो ने ती यह नहीं थी यह बताईए पर आपको दूसरी बात बताईए आप लिए आप लिए आ बुब दूसरी बाद था आपके मंत्री को बलते हमें दूसरी बाद करते हैं लिए अपसे समर्तन वी वापीस लिए ते अपने बताऊ का अट्वी अधिक संपती के मामले की जैसी कि आप लखती की नहीं थी अटए आप पीडा होई कैसी बात कर रहे हैं आप रत्र पलार लगी का इस आप सुनेंगे से बता हो जड़िए आप अपने इसा कर लेगी चर्चा में घीर था के संगे 5 कर दिजिए जर्टा को क्लियर कर दीजिए कितना है कितना नहीं जांच से क्लियर होगा जांच से साफ हो पाएगा जांच से साफ होगा आप दिखा दो ना समझया क्या है आप यह बताई आप चिंता मत कीजिए कॉंग्रेस की टिपनिया ने दिये वह भी दिखा दूगा देखिए कनक कनक से सोगुना मादकता अधिकाय एक पाए बहुराय जग एक पाए बहुराय जग एक खाय बहुराय अप मुझे पता भाई आप क्या खाके क्या बोल रहे हो आप पाए आपका काम क्या है आपके पास अधिक बार के लिए यह सवाल सून लेजी जांसे साथ हो जाता ना इसोनिए एक बार के लिए आपको एक बात बड़े सब्सक्राइब एक समय था जब आपका राजिस्थान में पस्चमी उतर प्रदेश में दिली में और अर्याना के अंदर प्रतिदित तो होता था अब आप अर्याना के कुछ जिलों में सीमित हो गए हैं आप चिंता बड़े के लिए आप अपी बेट के नीचे रहने के लिए इस किजिवाले की फार्ये बात कीजिए ऑन दुष्शत रालाग।। तो क्या दिखकत आपके दंगर्जा खोटों की सकते हैं तो तो आदिकार बूम से जा रहे हैं तो सब्सक्राइब कर वाद जाना समधान नहीं हो सकता थगियां कितनी आपके समें यह कर दो लें कुले कि शुक्राइब करें अब शुक्राइब जारी कि व्रीक वान में व्होंता करें जो मैं चल्याइब जाते हैं क्यों कि आपने आपको करवाना पड़े का फुनिए देखिये यह मामला जो है इसको क्याग ने बताया कि यहां पर इसके मामले में यह निमिता हो रही है मान साब को यह चाहिए अरे सुन तो लीजिए कैग रिपोर्ट ने सवाल उठाए या नहीं उठाए इस मामले में कैग रिपोर्ट ने सवाल उठाए या नहीं आप बताएए है या प्रवक्ता हो दिया निके आपकी जो आप एक मिनेट आप इस वहीं बात कर रहा है अरे आप सुनिये तो सही मान साब सुन लिए बात सुनिये सुनिये इसके अंदर चाहे 40 क्रोड की बात है चाहे 40 क्रोड की बात है अरे सुन तो लिए रमनिक बांचाप नहीं साथ साथ नहीं बोलेंगे आप अगर आपको ठीक नहीं लग रहा तो आप एक इंडिपेंडेंट जांच इजंसी से उसकी जांच करवाले अगर बीजेपी को विपक्स कोई अवाज उठाता है तो बीजेपी उसको दबाने को क् आपको वोट दी है आपको तब चुना है आप अपनी बात कीजिए अपना मुद्दा रखिए आपको ये चहिए आप सरकार में हो आप सवतंतर अजन्सी से जांच करवाए अप जांच करनाने से क्यों भागतें दूसरी बात आपकी मैच-fixing जो है वो तो सब समय जा रही है मैच-fixing मत कीजिए आप अपनी बात के करें आप अपने बात का मुद्दा रखे और आप किसी तरह से मैच-fixing करके यह से ज्वाब मांगागा या ज्वाब से सवाल किया है तिक्रस recursos कि देखिए मैं इन से यही बात करना चाहरा था कि जे 40 क्रोड़ का मामला है चाहिए 300 क्रोड़ का मामला है मामला चाहिए कितने का भी हो तो रही है उसकी जांच किसे कहां करिए पताये जांच करवाने की बात रखी है उसको आप दबाने में लग जाते हैं चाहिए चाहिए लगा जाती है वीजे जो आरोफ लगाएं गये यह स्वास्ते मंत्री का पक्ष है कि 300 करोड़ का एक घोटाला नहीं हो सकता हमने तो बजट ही 40 करोड़ का जारी कि आखे उसके बा मुक्ति के इंदर चले जाएं सांसद ही कितना ठीक है जो राजनीती में जो होना निमंता गासभ से निमंतम सतर में मानता हूं कि एक मंत्री जो है सही जवाब ना देकर वह सांसद पर ही उल्टे सवाल खड़े कर रहे हैं हालाकि उन्होंने जबाब भी दिया उसे सांसद मो में बैठे हैं इस तरह की डिबेट थोड़ी नहोती है अगर कोई भी गोटला हुआ है वो कितनी भी उसका हुआ है आप फायार दर्ज कीजिए जांच कीजिए एक संसद ने मामला उठाया है उसकी जो है पोजिटिव परतिकिरिया आनी चाहिए यही ना कि उनके उपर यह क जिसको सुद्राजनिति कह सकते हैं और अब तक कारवाई होनी चाहिए थी एक दो आदमी को रेस्ट किया जाना चाहिए था जोड़ा है ज्यादा है आप इस डिबेट को इस पर क्यों लेके जा रहे हैं कि वह गोटला चालिस करोड़ का नहीं है तीस को है तिन्सों का है दो कि बच्चों ने देश का नाम इतना उचा किया मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ बजाए इसके कि जगड़े दूसरी बात मैं यह कहूँगा कि अगर आप ध्यान से देखें तो आज आपके ही चैनल पर एक रमेश कुमार हैं आपके जो पत्रकार उन्होंने एक बहुत हुई गोटाले की उस दिन क्या हुआ मंत्री जी ने फॉरन का गोटाला हुआ नहीं उसके फॉरन बात काया मैंने इसके लिए जाच की आवाज दे दी है फिर यह का मैंने सस्पेंड कर दिये हैं आप यह देखिए क्या ग्यान दूसरी बात यह है कि अगर आप ध्यान से सु यह लगता है वो एक पर्खी निकाल के उसके में देखते हैं गराब है कैचा है करना है तो गोटाला चाहे एक रुपए का या जो भी है और दूसरी बाद में यह जरूर कहने चाहूंगा किसी को बुरी नहीं लगे के जो हम प्रवक्ता लोग यह बोलते हैं पार्टियों के और से यह इनकी पार्टी का एक इमेज रिफ्लेक्ट काता है यहां पर और ऐसा न लगे के पार्टी के जो लोग कहते हैं के नशा फ्लान किया तो इससे बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा मेरा ऐसे प्रवक्ता को हुटाया भी जा सकता है और मैं यहां इसे आपके चैनल के मद्धिम से यह पार्टियों को रिक्वेस्ट भी करूंगा कि जंता देख रही है कौन क्या कर रहा है और दूसरी बात यह है कि मैं यहां पर दो तिन बातें रखना चाहता हूं यह जो अनिल विज्जी है यह पुराना इतिहास अगर देखा जाए जो थोड़े दिन पहले भाई दिगवजा सिंग चुटा पहले से तो यह बात एक सर्व वीधित रही है के बले ही अनिल वेज्जान इर्दलिय रहे हो बले ही वह किसी पार्टी खरें है लेकिन थोड़ा बहुत खानुभूती चुटाला साहब पारटी कि उनकी इनके साथ वांसि जरूर रही है प्रत्यक्ष का पहले मैं बता रहा हूं कि है दूसरी बात यह है कि ठीक है ये घुटाले की छोड़ दीजी आप इंडियन नैशनल लोग दल्प के जो नेता है विदान सभा में विपक्ष के नेता है उन्हें ने तो विदान सभा का गठन होने के तुर्ट बाद ही गुर्णर को दे दिया था कॉंग्रिस के खिलाफ इतना बड़ा ममिन डम इ और सरकार उसको लेकर किसी नहीं अधीश को बठाती है तो ये बाते क्या थाबित करती हैं पार्टियों के बारे में अभी हमारे शाथी ने कहा है कि यहां पर कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा कि मैज़ फिसिंग है तो मुझे राजनिती में भी कुछ बहुत सी बातें ऐसी बहुत ही शिष्टाचार और बहुत ही सुल्जे हुए व्यक्ति हैं और इसी तरह से दुशन्ट चुटाला जिनको लोकसभा से अप्लॉज मिला है उनको वहां पे उनकी शिरहना हुई है लोकसभा के अंदर और उनका होमवर्क होता है इसमें कोई दोर आए नहीं का होमवर इसे लांचे लगा रहे हैं यह जो राजनीति का स्तर है यह को बहुत बढ़िया स्तर नहीं है चाहिए यह कि जैसे मुख्यमंत्री ने अपने एक उडन दस्ते को हर्याना सब्सक्राइब को वहां बेजा चापा मरवाया है क्यों नहीं इस विबात का भी पता करवा लेते है प्रॉबलम कैसे समझा जाएक कि कितना बजट विभाग देता है और कितनी खरीदारी के चाहिए को अगर कीर्प इक बजट तो होता है जो सरकार खरीद के लेका में और दूसरा बजट जो होता है जो लोकल खरीदा जाता है ये तीन तरीके से यानि क्योंकि immediate कोई emergency आ गई या वहां से सरकारी उससे आना जो है उसमें time लगता है तो बहुत सारी चीजें इस तरीके से ये medicine का budget होता है तो ये जो budget की बात की है चोटाला जी ने वो जो local budget था उसकी बात की है अब इस बात से अलग है कि भी वो कितना था और उन्होंने साफ कहा कि पांच जिलों का इतना है तो उन्होंने calculate थोड़ा सा एक्जेजरेट फॉलिटिक्स चल लेकिन मुझे अफसोस इस बात का है वैसे कौसल जी मेरे दोस्त है कहते है यानि विजजी ऐसे रही इन्होंने देखा होगा मेरा जो वास्ता पड़ा मुझ पुत्री और जिसके पास भी भाग है क्योंकि नसा दवाईयों में आता है और वो यह कहता है कि वो तो नसे का इलाका है तो आप भी नसा करते है यानि इससे भी बढ़ी कि वो नहोंने दुश्यंत के लिए का वो तो notice दे देंगे लेकिन जनता कहां से notice देगी कल को मुझे लोग कहेंगे कि आपके इलाके में तो पंजाब वाला हाल है फ्लाणा वो हाल है इस इन नॉंसेंस और इस बात की भी मांभी मांगनी चाहिए कि उन्हें ये कहना कि सिरसा नसे का है I am a same of such minister देखे स्टेट के अंदर ही आता है वो इलाका भी जिसको लेकर कहें कि नश्य से प्रभावित है फिर सरकार उस पर एक्शन लेती कम से कम अब तक अगर शाम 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 जी ने सारी बात करते करते बीच में पंजाब और गुसेड दिया कि पंजाब बड़ा हाल है तो आपको भी शरम आनी चाहिए आपको भी ऐसे शब्दों का प्रयोग नी करना चीए अगर हर्याना के च्छेतर के विशे में उन्हें ऐसी बात कई है जिस के साथ हम पार्चिंता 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 पार करता है कि इस इलाखे में उसमें क्या बात करते हैं ूम आसी बात करें? आप उसरे बात रूती करनी आती है, वो पॉलिटीशन होंगे, मैंने पॉलिटिक सी बात 안नी की. मैं यह पांजाब को का उधा करते हैं, द्धियाफ ने पूरा पनजाब हो आगाता है. वहां केस चल रहे हैं यहां अज तक कोई केस भी ज़ा आगी तुरे इलाखे को आपने कह दिया जा बात करें आप पंजाब करें आप क्यों बहुत है आप उसी सेंस में पंजाब करने के लिए अपनी बात कहता हूं इन्हों ने अपनी बात कहते कहते एक बात और कह दी खुद मान लिया कि हाई इसमें पॉल्टिक्स है लेकि बड़ा चड़ा के बोला है अब मैं यह कहता हूं कि अगर उसके अंदर एक रुपे की हुई हो बीस रुपे की हुई हो अब 40 करोड के बजट में से इसकी जांच हो रही है अब आप सुनिए सुनिए कहां हो रही है कौन से इसमें फाइयर दर्ज भी हुई है डिपार्टमेंटल इंकोईरी अलग चल रही है और फाइयर अलग दर्ज हुई है बेरहाल आप फाइयर करवाएंगे आप इसे पूचे आप के पास है करोड़ की कोफी आप के पास है और आप लोइसे आप आप क्या रहे हैं और आप के बात वारे में सब केस्ट हो रहे हैं आपको नहीं हो रहा हैं लिए पूचनल बते अपनेशन पूचा है मैं आप ने पूच्छा इस विशे के बारे में एक तो डिपार्टमेंट लिए निमिताओं के संबन्द में और जो चीजे पाई गई हैं जिस तरह से हिसार के अंदर जो हुआ है उसके विशे में परचावी दर्जव एक फायर दर्जव ऐसी बात मेरी ग्यान में आई एक और वही बात मैं कह रहा हूं अब यह कहना कि आप इसकी कॉपी लेके आए आप ने किसी जारे पर आप लगा दिया तो मैंने आप से बात तुरना कर रहा हूं मैं आपको संबोधित बिलकुल साजीशन मैंने एक बड़ा बेसिक बताई थी आपको और की एक रजिस्ट्रार जो दुशन जी ने बताई थी आपना फार्मेसी का रजिस्ट्रार जो है अनिलवी जी के बकाइदा साइन से नियूक्त होता है और उस व्यक्ति की डिग्री फरजी है डिप्लोमा फ बहुत बहुत है और उनकी डिग्री की जानकरी भी है दोनों चीजे यहां बैट करें लिया हूँ अम भाट कर चुके हैं इस रेकाई अधितार हम बैट कर चुके है अब बताऊ ना भाई साब अधानी जी आप बताऊ ना भाई जी आप वाट कर रहा है यूं जो यह और इस ने मेरी पार्टी उस बात से सहमत नहीं है उसका इसका उत्तर इसका उत्तर देंगे आपने उनको नोटिस दिया के लिए बताईए आप बिल्कुल दिया है यह आपका दिया हो नोटिस है ना कॉन सा यह आपका दिया हो नोटिस है यह मेरा दिया हो है अधुame यह कर रहिए कंझे कावख दिखिए कार्य ऑफ停 को कोपी में रहे जो पर आप आप सरे लिए वह स्वाल जाते हैं तेस्ट को सुछाब डीच में विच्ट कोर्गें नें कि दॉर समय पारने अपार अच्छ आता हैं आप हर्याद अगर कोई सांसद आरोफ लगाता है कि विभाग को डिफेम ही कर दिया गया अगर आरूप लगाए गया इस तरह कि इसको इसको मैंने पहले भी कहा कि आप इसको मैच फिक्सिंग के तरीक के से ना बनाएं क्योंकि मुझे ऐसा अभास हो रहा है और कोशल साब ने भी यह बात कही है कि यह एक तरह से मैच फिक्सिंग लग रही है और इस तरीक के से मुझे भी यह फील हो रहा है कि यह मैच फिक्सिंग ना करेंगे आप इस तरीक के आप इस तरी के आप जो हैंड दिबेट ना कोई रहे इस चीज को आप कोई किसी चीज किसी माउंट के बीच में या दूसरी उसके जो मुद्दा है मुद्दे की बात करें मुद्दे की बात यह है कि अगर उसके अंदर गड़बड हुई है तो आप बीजे पी यह बताए कि उसने कहां F.I.R. दर्ज की है कौन सी सवतंतर एजनसी को उन्होंने जाच दी है और एजनसी कौन सी है यहां यह HSS के मामले में भी अगर यह पुलिस की एजनसी को दे रहे है तो वो भी एक इंडीपेंडेंट सवतंतर एजनसी को जाच देनी चाहिए क्योंकि जो चेर्मेन है उसके नीचे वो उसका कोई मतलग नहीं रहे हैं कि उसी उनी के लगाए हुए आदमी है और उनी कोई पचाने की कोशिश हो रही है और पुलिस जो है वह हर्याना सरकार के अंडर काम कर र आएगा सीबी आई के गुर्मांग की जा रही है कि जाच करें तो सरकार दिखें इतनी कम फिर कम से कम जो कैग है के वल अपनी रिपोर्ट देता है और वो उसमें बताता है कि यह गलत तरीका अपनाया गया इससे इतना नुकसान हुआ इतना इस तरीके से किया जा सकता था ategor नुका तरीका गलत है इस तरह की रिपोर्ट क देता है फिर नहीं कही जा सकती यंजा सकती यह कोई भी आर्यानाendesTube पांप्च कि और रिकेणे की सरकार को दिख्कत क्या है अगर मामला चाहिए कितने भी रूपे का है लेकिन वीपक्स को सैटिस्फाई करना ही अच्छी राजनीती का परिचाय कोता है कि आप जो भी वीपक्स आरोप लगाता है आप उसकी संतुष्टी करें उसी में जनता की संतुष्टी है केवल अपने आपको सरकार को जनता ना सम स्पोर्ट्स मर जाना जाता था और आप मान साब आकड़े उठा के देखिए सं 2000 से पहले के आज अर्याना आज अर्याना को मन वेल्थ में चाहिए वहां कभी पंजाब का नाम होता था और आज चंडीगड़ में जो बरतिया होती है उसमें 90% बच्चे अर्याना के बरतिया है बहुत अच्छी बात है इस पूप्स को प्रोचान दिया हम लोगोंने आने के बाद बरहाल बरहाल जो अपना उसको पर कमाल क्यों नी कर दिया ठीक तो है आप खुद कह रहे हैं रिजल्ट आ रहे हैं अरे बता रहा हूं सुनो आरे सुनो सुनो यह इनका कहना कि भी आपके विपक्षने के बात उठाई उसको सैटिस्फाई करना आपका दाइत्व है अब मैं कहा हुं कि वह आप पर आप आप पाताल उसकी भी जारी जारी रहीं आरे हम 2000 क outfits थे खालओ वार्णा वार्णाऊ means कि यहां तक विशे है इस बात का मैं केवल यह जानना चाहता हूं कि यह 30 करोड 400 करोड आपने कैसे बना दिया और क्या इसके पीछे कोरी राजनीती है या नहीं एक जांच जारी है उस जांच के दौराद करोड कैसे बना एक हो सकता है शुरुआ की इसी सवाल से हुई थी जो थी दो बाती पहला जहां तक विच्छ साब की निजी टिपनी का सवाल है उसका उत्तरों सहम देंगे ना पर्टी न सरकार अरे अरे नी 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 सहमती ना सहमती उनके पास क्या जान करी है अरे भी निजी सहमती मेरी माफी उसका कोई सेंस निया बाई दूसरी बात अरे विचे पिकाट क्या है ये दियर जापी जह को लें दो जो थी आपको यह जो थी बयान में मंजी के साथ पड़ी है उनके साथ परें यह को रहा तक CBI ओने मामले में मैंस पिक्सिंग कमरेस किया रूंकी दिग है इसका किने में बात अकिकवर दिगी क्रुस हाथ परें यो है परिमान है तो बात किकी में बूसरी पास तो सिंग पैसा अधिग दो वी ज्रूंकी को फोकैंगे छल दमने में करत देकी अवायँ है और एक सार्वाय आ ये मिलि गता है इच सशो है आलगों कétais धो तुसरी मे मुझे म्यूट करना होगा नरेश चीज़े हमने सवाल पूचा शर्म आती है ऐसी डिबेट में बार-बार आपको रोका जाए बोले कि बहुत अच्छा है किस बात का कि लोग तंत्र खत्रे में है बार पार्लिमेंट में बोलने नहीं कोई रेता और अगर यहां ऐसी डिबेट देखी जाए यहां पे और उन प्रतिनिदियों को देखा जाए तो शर्म आती है कि ऐसा जो अंचन उन्हों रखा है धने हैं उनके ऐसे वरकरिया ऐसे पर लिए अच्छी बात है उनकी भावनाएंतंजाब के प्रती उन्हों नहीं इतराज किया है मुझे इस बात कर दवाब दीजिये के मंत्री ने कहा शिर्शा नशे के लिए जाना जाता है आपका उसके बारे में और आपकी पारटी का क्या कौत निंदा कर ते हैं तो उस पे इ परवक्ता किस बात के हुए बदैया है टुनेंगे अटे रॉक्ता किखे हाँ बागे आपके लोग दर के परोक्ता अर्व मैं आपको बता हूं सक अभी मारीज से बात करता हूं तो मैं एक डॉक्टर होता हूं को उस पार्टी की बात है और ये बड़ी सर्म की बात है हर बात को ये ले देते हैं कि निजी बात है क्या उसने ये फोन पे का कि मैं अपनी निजी बात कर रहा हूं मैं मंतरी नहीं बोल रहा हूं उसके पास कौन जाएगा वैसे बयान लेने के लिए ये बिल्कुल गलत बात है जब एक आदमी चुना जाता है, वो पांच साल के लिए मंतरी है, तो मंतरी की तरह बात कर रहा है, बिना मंतरी के, वो नहीं, उसी तथ में, एक मिट चुप़े ये, दफकर, उसी वक्त वो ये कह रहा है, ये 40 करोड का है, तो भी करत है, आप क्यों नहीं कहते हैं, आप कहिए फेता, आप ये 0.47 डौट का कह रहे हैं, जो बी हादमी बोलता है, जो भी आदमी बोलता है, उसी के बीक में बोलना शुरू हो जाएंगा, तो ये तरीक का लए टिब两वेत दरी कूषे और अपनिवो Vice, को फेता है? पांप स्तिल Fr. उ Soo झाल